हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ एकदम परफेक्ट होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले साबूदाना है जिसे मैंने तीन से चार घंटे पानी में भिगो दिया है और ये आधा कटोरी है। भीगा हुआ साबूदाना हाफ कटोरी मैंने ले लिया है। साबूदाने को भिगोने से पहले तीन से चार बार अच्छे से धोकर तब भिगोना है। एकदम खिला खिला साबूदाना भीग कर तैयार होता है। ये बादाम ड्रिंक पाउडर आपको मिल जाएगा किसी भी राशन शॉप या किसी भी रिलायंस या वी मार्ट में। आधा लीटर दूध है जिसको उबाल कर ठंडा कर लिया है और ये वन फोर्थ कटोरी मैंने बादाम पाउडर डाला है। देखिए, बादाम पाउडर डालने की वजह ये है क्योंकि मैं इस रेसिपी को व्रत के लिए बना रही हूँ। व्रत में कोई ऐसी चीज़ अगर मिल जाए कि एक बार खा लें, पूरा दिन पेट भरा रहे। व्रत में बार बार तो खाना नहीं खाया जाता और गर्मियों में खाना खाने की इच्छा भी नहीं होती। ऐसा लगता है कि हर बार कुछ ठंडा ठंडा खाएं। तो ये ऐसी ही रेसिपी है जिसे आप नॉर्मल डेज में फास्टिंग में बनाकर खा लेंगे तो बस एक बार ही खाना है, पूरा दिन पेट भी भरा रहेगा आपको और टेस्ट भी इसमें सारे आपको मिलने वाले हैं। अब शुरुआत में ये बादाम पाउडर डालने के बाद मैंने इसे ऐसे ही मिलाया है बिना गैस चलाए। जब बादाम पाउडर अच्छे से मिल चुका है तब इसमें भीगा हुआ साबूदाना डाला है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बादाम पाउडर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि व्रत के लिए इसे मैं बना रही हूँ, लेकिन अगर आपके पास बादाम पाउडर नहीं है तो उसको क्रीमी बनाने के लिए इसमें आप वन फोर्थ कटोरी मिल्क पाउडर डाल सकते हैं। रेगुलर डेज में अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो कस्टर्ड पाउडर ऐड कर दीजिए या फिर कॉर्नफ्लावर, दोनों ही चीज़ें वन फोर्थ कटोरी के हिसाब से मिक्स कीजिएगा। लेकिन शुरुआत में गैस की फ्लेम ऑन नहीं करनी है जब आप ये चीज़ें मिला रही हैं, क्योंकि नहीं तो इसमें गांठें पड़ सकती हैं। बस सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद मैंने इसमें ये साबूदाना डालकर छः मिनट के लिए इसको लो टू मीडियम हीट पर लगातार चलाते हुए पका लिया है। धीरे धीरे आप महसूस करेंगे कि दूध भी गाढ़ा होना शुरू हो गया है और साबूदाना हल्का ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है। अब शुरुआत में ही मिल्क पाउडर या बादाम पाउडर जो डाला है, इसका डालने का रीज़न क्या है ये मैं आपको आगे बताऊंगी। अब यहाँ पर गर्मियों में बना रहे हैं, पेट को ठंडा कैसे रखेंगे उसके लिए मिश्री का इस्तेमाल करिएगा। मिश्री बहुत ठंडा रखती है पेट को। गर्मियों में चीनी की जगह मिश्री इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए अपने घर में, बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स आपको इससे मिलने वाले हैं। मिश्री डाल दे टेस्ट के हिसाब से, थोड़ा डालेंगे इलायची का पाउडर, थोड़ा पिस्ता। पिस्ते की जगह जो भी फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें बादाम पाउडर शुरुआत में क्यों डाला है, क्योंकि कई बार जब भी हम साबूदाने की स्वीट डिश बनाते हैं तो इसका अपना एक फीकापन होता है, इसका कोई फ्लेवर नहीं होता। शुरुआत में जब आप मिल्क पाउडर या बादाम पाउडर डालेंगे तो वो फ्लेवर ना साबूदाने में अच्छे से इन्हेंस होंगे, बढ़िया टेस्टी क्रीमी ये और भी ज़्यादा होने वाला है शुरुआत में ऐड करने के बाद। ऑल राइट, अब मिश्री डालने के बाद मैंने इसे तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर पका लिया है। गाढ़ा ये हो गया है, इसे गाढ़ा ना करें नहीं तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। गैस की फ्लेम बंद करें, बिल्कुल ठंडा करके फ्रिज में रखें और उसके बाद देखिए ऐसा आपको मिलेगा। ये मैंने एक घंटा फ्रिज में रखा, बाहर निकाला। अब देखिए फास्टिंग के लिए कैसे इसको बनाना है आपको। ढेर सारे फ्रूट्स ले लीजिएगा जो भी आपको पसंद हो।
मैंने इसमें एप्पल लिए हैं, दो तरह के अंगूर लिए हैं और ये लिया है मैंने इसमें बेजल सीड्स भीगी हुई यानी कि सब्जा। ये बहुत ज़रूरी है गर्मियों में। गर्मियों में बना रहे हैं तो इसका सेवन शुरू कर दीजिए दोस्तों। ये बहुत रामबाण इलाज वाली एक ऐसा इंग्रेडिएंट होता है जो हर घर में गर्मी में इस्तेमाल करना ही चाहिए। इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं आप गूगल कर सकते हैं। वेट भी रिड्यूस ये करता है, पेट को बहुत ज़्यादा ठंडा रखता है। जब भी बाहर आप कोई सब्जा या फलूदा खाने जाते हैं तब आपको ये मिलता ही है, है ना। हर किसी भी ड्रिंक में आपको ये बाहर मिलेगा गर्मियों में। इसे मैंने अनार और मनपसंद वाले फ्रूट्स डाल दिए हैं। आप इसमें मैंगो भी डाल सकते हैं, उससे फ्लेवर और भी अच्छा आता है। मेरे पास मैंगो नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। सब्जा वगैरह डालने के बाद सारी चीज़ें मिला दी। अब ये बहुत टेस्टी, हमारी एक कटोरी खा लोगे ना बस आप इसे एक कटोरी, तो आप देखेंगे कि आपको कितनी एनर्जी मिली है। और पेट को इतना ठंडा ये करेगी, इतना ठंडा कि आपको बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगेगी और पूरा दिन आपका पेट भी भरा रहेगा। तो फास्टिंग में, स्पेशली फॉर फास्टिंग ये रेसिपी मैंने आज शेयर करी है। नॉर्मल डेज में तो आप इसे खा ही सकते हैं, लेकिन व्रत में खाना आप इसे, व्रत में बार बार भूख नहीं लगने वाली है आपको, एक बार खा लीजिएगा। देखिए टेक्सचर कितना क्रीमी आया है इसका, कितना बढ़िया। तो बहुत ही बढ़िया सी हमारी ये स्वीट डिश बनकर तैयार है। इसमें साबूदाने की खीर जैसा फ्लेवर बिल्कुल नहीं आने वाला है, यकीन मानिए बहुत ही मज़े की बनती है। और बच्चे जैसे खीर नहीं खाते ना, तो बच्चों को ये बना कर देना। बच्चों को कैसे देना ये देखिए मैं आपको बता देती हूँ। इसी स्वीट डिश में हम डालेंगे जेली। जस्ट जेली जो आती है ना बाजार से, वो ले लीजिएगा और वो इसमें डालिएगा। बच्चों को कितनी पसंद आती है, बस इसे डालकर दे दीजिएगा। ये भी फ्रूटी फ्लेवर की होती है, इसका फ्लेवर बहुत बहुत कमाल का इसमें लगता है। तो बच्चों को खिलाने के लिए थोड़े हथकंडे तो आजमाने ही पड़ते हैं, लेकिन अगर आपके पास जेली मिक्स है तो घर में भी आप जेली सेट कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने बाजार से लाकर इसे मिक्स कर दिया और बच्चों ने यकीन मानिए फटाफट इसे फिनिश कर दिया। इसे हर बार सर्व करने से पहले फ्रिज में ज़रूर रखिएगा, ये बहुत ठंडा पेट को करेगी। आप थोड़ा सा खा लेंगे ना, पूरा दिन एनर्जेटिक आप रहने वाले हैं। तो मिनटों में हमारी ये स्वीट डिश बनकर तैयार हो गई है, जिसमें फ्लेवर्स भी है, हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा इसमें है। आपको फ्रूट्स भी मिल रहे हैं इसमें, आपको इसमें सब्जा मिल रहा है, आपको इसमें साबूदाना मिल रहा है, आपको इसमें मिश्री की ठंडाहट मिल रही है, इसमें सब कुछ मिल रहा है आपको। तो ट्राई ज़रूर करिएगा इस रेसिपी को एक बार। आगे व्रत भी आ रहे हैं, व्रत में बनाना, ये बहुत टेस्टी बनती है। तो बस ये रेसिपी की जो ये जो रेसिपी है, अगर आपको पसंद आती है, आपको लगता है कि ये बढ़िया है, तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और पसंद ना आए तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। Thank you for watching.